इनके जुले दमाग ग्रिस्ट में थे खरवारी तो बाद चीज, गुफ्त उचनीज, मामलाद को आल करने की कोशिश यही रुमानमी मामलाद में बदबाव पड़ा हुआ था और यह बड़ी कोशिच करते रहे हैं इन दोनों मामलाद में और कोशिश कर दे कर दिया, वनोंने यह महसूस किया है कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ अच्छा डिफीटिस्ट ऐलिमेंट है थेंटर्ड ओ, मुहबद दोनों कारवार में ना कामी हो गई तो वो करकर के गुफ्त उचनीज, दमाग को गलाव सड़ाख सुर्टियाल यह है कि वो समिझे हैं कि कुछ नहीं हो रहा और यह उनके अपनी खलती है, उनका टंपरिमेंटल अप्रोच ही ऐसी है तो यह सुर्टियाल है सब तो उनके सामने आएगी हाँ, अब वह बात मैं करने के काबल हो गय हूँ कि बीस अक्तूबर को फुल मून आ रहा है और फुल मून जुना बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा और इनके तलगात पर बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ने बाला है तो इससे यह महसूस करेंगे कि हमारे आलाद जो है यह जो पिसने जनों अच्छे थे हाँ अब यह कोशिश करें बीस के बाद या बीस के दौरान एक दो प्लैने अच्छे लेखने बाले हैं उनकी वह रुकावटे खतम होने वाली गाए वो रुजवत खतम होने वाली तो उससे मैं यह कहूंगा सासाथ कि वह अगर अपने अपने आलाद को बाहर करने कोश्च करें तो काम्याबी होगी और यह जो दौबाव पड़ा हो आज कल वह अपने दलगात पर दौबारा च्छा जाएंगे अच्छा जो ट्राएंगे और आपने जोश वर खुरोश से इनिशेटिव से यह जो पहला है उ और फेर छा जएंगे और रिष्टदार से तर्वार्गात कैसे जी पर गज़ारात कैसे रहें वह अप सिर रुमान डी और खालवारी पर लोगा है फिर उनको कैम रखना पड़ेगा और फिर उसके शुकर गजार होना पड़ेगा तो देखें बात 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 और आप फिर मुझे उद्र ले गए हैं और यह हमली अफराद कहेंगे कि यह हमें इतने खातर में नहीं लाते अच्छा यह पता हैं कुछ लोग इनके इनिशेटर को पसंद नहीं करते हैं जो शुकरोज मा आते हैं हर वक्त यह भी उनके परवान आतिये करें अच्छा यह पीस ओफ एडवाइस है फॉर हमली अब मैं सौरी हजराइट तरफ तो सौरी हजराइट 18 अक्तूबर हो अतारों तो मुझतरी मुस्त्री मुस्तकीम हो रहे हैं जिसे आपके जमवारियों वह बहुत ज़िदा इजाफ होने वाला है ताले 6 गंडे काम करते थे आप मुमकिन 8 गंडे काम करना पड़े थे और इस वज़े से आपनाई रखी है कुछ जो उसके वीसे कमयाबी हुई है इसकी आपके बड़ी कदर रफजाई होगी तारीफ होगी औ और आप महसूस करेंगे कि मेरी पालीसी जो है उसको पसंद किया गया है लेकिन इस कामयाबी बात अब आप सोचेंगे कि मैं मजीद कामयाबी आसल करूं मजीद काम करेंगे मजीद बॉर्ट डालेंगे तो यह मैं आप सहरुद करूं कि यह मजीद बॉर्ट डालने से आपक की सहत के खराब होने का इमकान है और आपको अराम स्कून की जरूरत पड़ेगी तो यह जो बीस अक्तूबर है जब चांद पूरा हो जाएगा और उसी क्या कहते है चोद्वी का चांद आएगा तो अगर आप इसी तरह काम करते रहे मिनित की तो आपकी सहत पर असर पढ़ने अब मैं जोजा की तरफार हो जी जोजा जमिनाई जोजा जरात आप इन दिनों आपके पांच्वे खाने में सितारे माजूद है पांच्वे खाने में मरीख है पांच्वे खाने में सूरज है जब सितारे पांच्वे खाने में होते हैं तो नुमानी जिन्गी में बड़ी करने हैं उसके साथ अच्छा लेकर अगर आम और यह जाज़ दें तो मैं एक दब फिर बीस अक्तूबर का देगर करें तो बीस अक्तूबर को जो पूरा चांद होगा उसके वाई से आपको ये फालरटेशन मेंगी पड़ेगी बीस अक्तूबर भारी हो सकता है आपके पांट करने था कृष्चमेंट करने तो यह उस आदमी से मतलक है जो करना चाहता है कृमेटमेंट में आपको यह गार चाहता है बाद को बात होगी और वह आपका पार्टनर कहेंगा कि इस अधर बात करो मेरे साथ तो अगर आप इस काबल हैं तो करें तो फिर भाग जाएंगी तो यह 20 October दूर नहीं है, मुझे फिर 20 October के सब्सक्राइब करना पादा है। 20 October तो लोगों को डिरा रहे हैं, प्रफेसाब, लोग आप जो बाते हैं गर से ही निकलेंगे, आप कहारे हैं कि कमिट्मेंट गले पड़ जाएगी हुझे जैसे हैं बताना पड़ते हैं, कि 20 October को फुल मून होगा, चौदी के चांद होगा, तलगात पर असर पड़ेगा, और आपको तलगात के बारे में कमिट्मेंट करनी होगी जोजी अज़राद, और यह माजी के जो आप में प्रोगाम और फलरटेशन चुरू की है, अपने आप कोशहार ना समझे, इडिस गूंग टो एक अपना रविया, जजबाती लिए लगाता है, तो इस अफसे भी में जास से लगता है कि आप कंट्रॉल करेंगे, जिससे आपके साथ जो को लोग काम करते हैं, कुलीग हैं आपके, वो बड़े मुतमिन नदर आते हैं, कि आप भी वाकिए, एक अच्छा खुबसूरत रविया आपने अक्तियार कर लिया है, बीच में अच्छी बाते हैं आ रहे हैं, नहीं बड़ी अच्छी बाते हैं यह तुछ तरह की बाते हैं, और इस वास्ते आप यह रविया काम रखें, और दूसरा यह है, कि जरूरा ज्यादा काम दूसरों के लिए एक अन नेच्रल सी बात लगती है, यही आप रविया अक्तियार कर रहे हैं, यह आप जजबात में इधर चले जाते हैं, यह आप जजबात में इधर चले आते हैं, तो आप अगर अच्छे हो गए हैं, तो इतने अच्छे हों जतना अच्छा होना कि आपके जिन्गी में मजीद आराम और सुकून आगए मैं इन से काफी अब मुझे एसास हो गया यह साथ बैटे हैं बार बार रोगते हैं 20 अक्तूबर नहीं लेता लेकर 23 अक्तूबर को मुझे नाम लेना पड़ेगा 23 अक्तूबर को सुरुज अक्रब में दाखल हो रहा है अक्रब में दाखल हो जाएगा और अक्रब में दाखल मास सर्तानिया अफराज के लिए बड़ी लुट्फ अन्दोज जिन्गी आ रही है अच्छा परमास आ रहा है वाह खुशें आ रही है और वह 23 नमबर तक रहेंगी थोड़ी बहुती टेंशन रहेगी लेकिन जिन्द हो रही है और साथ-साथ आपके जो जो यह यह जोनावी जवान सर्तानिया अफराद के रहा हूं यह वैसे सर्तानिया अफराद के लिए सूरुज का आकरों में दाखलो ना उनकी जिन्गी में अराम सकूम और लुट्फ अंदोजी आ रही है आगे आप चलते हैं लियो असर आपका कोई मामला ठीक नहीं नजर आ रहा Харт या वो आपके रवीया को महसूस करें या 앞 उनके रवीया को महसुस करें या को यस स्थेम गलेलprene जिन्गी में बोजब है आपके जिन्गी में बड़ी DRAMAE आप के जिम्टी में दिर्माई शकल इकियर कर चुकी है. जो भी बात हो रहिए ऑट ड्रामे की शकल में हो हो हुआ है. और दो पर आपके मुस्तिकीम हो रही हैं. जैसे कि हम पहले जिकर कर चुकी हैं, अतारत और मुश्तरी और। मुस्तकीम होने के बाद, आपके ड्रमाई सूर्तिहाल बने वी है, इतार रहो, एक सभी शूर्तिहाल साथ आप ने आ रही है तलकात की. इनके प्लैनेट के मुस्तकीम होने के बाद, उसके बाद कारियर के हवाले से जनुवरी से ही, आप Eh चर्वेरियर के बड़ी उठान है बड़े उतार चड़ाओं है बड़ी उठान है करियर तो बहुत ज़्यदा हमियत है और यह से सरद चला आ रहा है अब यह जो नोवंबर आ रहा है इसमा को कि अपने के बारे में जरा सोचना पड़ेगा कि कहीं आप जल्द बादिस की काम ने ले जाए तब्दीली ने ले आए टेंशन को बरदास करें 23 अक्तूबर के बाद कैरियर के लिहास है और कैरियर के लिहास है पिछले साथार नौ मेरे से जो उठान है उसको कैम करने के कोशिश करें और वालदेयन से भी अपने तलकात के बारे में सोचें उसके बाद अपना कैरियर के बारे में ज्यादा सोचने समझने की कैरियर को समझने के कोशिश करें 23 अक्तूबर के बाद चीक हो गया ताके यके नौममर तक आप किसी और तब्दीली के शिकार ना हो जाएं। बिल्कुर थी। आप मैं आता हूँ। विर्गो सुंबला। वहाँ सुंबला की तरह है। तो सबसे ज्यादा अतारच जो पीछे चल रहा था सबसे ज्यादा अतारच के पीछे चलने के विज़े से सुंबला पर असर पड़ हुआ था। इनोंने इनके माली अराच में अपने आपको खैंचे हुआ था माली अराच में बड़ी कंजूसी से काम ले रहे थे। इतनी कंजूसी से ले रहे थे कि इनके दो सबाब ने इनका ठटा मिजाग बनाई हुआ था कि इतनी कंजूसी के अची नहीं होती। लेकिन ये उस अतारच के रिट्रो गेट होने के वज़े से सेम हुए थे डर्वे थे अपने खरजात को रोक हुआ था प्लैनिंट नहीं कर रहे थे आगे नहीं बढ़ गए थे अब 18 के बाद मुस्तकीम होने के बाद अतारच के ये खुलकर सामने आएंगे अपने कारबार के बारे में सोचेंगे और फिर वह रही अफियार करेंगे जो पहले इन अफियार की होगा जिससे इनको काम्याबी आ रही हैं और आपने माली पलीसी को बदल लेंगे ठीक होगे आप महसूस करेंगे रेटरोगेशन के खतो माने के बाद के मेरे अलागत असान हो गए हैं अब सेमी मौतरम बड़े नाराज हो थे बीस अक्तूबर को वज़े से लेकन मैं सेमी साफ से कूँगा कि मेरी बात आप गवर चे सुनें सुमले अजराज जो आपका कर्दा आपने किसी के देना है तो बीस अक्तूबर को आपके जिए असानी पैदा हो रही है जबरदस यह बड़ी अच्छी बात के आप तो यूं सुमले अजराज के मामलात चल रहे हैं आज हैं जी लिबरा मीजान मीजान ने अपना हजरात आप पिछले दिनों से खुदगर्जी से काम ले रहे थे मैं कहने यह चाहता हूँ कि अपने अराम स्कून को इलिए आपने कई कामों को नजर अन्दाद किये हुए था अपने आपके अपने अराम स्कून को हमियत दे रहे थे वह आपने जो भी र तो मिजाने अफराद ये बड़ा अच्छ हुआ कि आप ने अराम और सुगून आजिल किया और आपकी तमानाई में इदाफ हो गया वो इस हफ्ते आपके काम आएगी तमानाई ठीक हो गया क्योंकि इस हफ्ते ऐसा सुर्तियार पेंट होने वाली है कि आपको बहुत ज़रा त बिजाद तो 20 अक्टूबर को जो फूल मून आ रहा है जो मैजाने अफराद आप अपने जो तलकात दूसरों से कायम की हुए हैं और जो बड़े एह्म तलकात हैं आपने कायम की हुए हैं उनके बारे में आप फैसला करने वाले हैं और यह जो फैसला है आपके जिन्दगी इस तरह सरंदाज होंगे और आप अपने शरीक कार, शरीक हायात या आपने किसी आहम पार्टनर से तलकात या तो खराब कर सकते हैं मजीद या मनकते कर सकते हैं इस तरह आपको एक बड़ी तब्दीले से वास्ता पड़ जाएगा बरहाल अच्छी तरह सोचिए और अगर तब्दीली की जरुरत है तो जरूर तब्दील करें और अगर जरुत भी है तो नेसेस्रेली मत करें प्लैनेट ये कहने कि मैं जजाज नहीं दे रहे थे जितनी होने अजाज़ती वो मैंने कह दी कि हफता बहुत आम है आपके बहुत ही करीबी शिरीके आयाथ शिरीके कार कुई आम दोस्ती तलग उस पर दबाव पढ़ रहा है भी सक्टूबर को और वो आम दबाव नहीं है अगर आप इस तलग को खतुम करते हैं तो फिर आप सब सोच समझ कर करें आगे चलकर कान सिक्वर्सिट जो है इसके जो इसके रिजाइज है नतायज है वो ज्यादे ही कुछ नदर आते हैं अच्छा जी प्रोफेसर साब यहां पर हम रुकेंगे बड़ी एहम बात आपने की लिबरा क्योंकि वैसे भी यह वजिर आजम साब का स्टार भी है और उन्हें भी बहुत सारे फैसले वो भी बहुत कुछ का जा रहा है तो बारहाल हमें यहां पर एक चोटा दा वकफा लेने वापस आते हैं तो हम स्कॉर्पियो से शुरू करेंगे अमारे साथ रही वल्कम बैक नाज़रीन ब्रेक पर जाने से पहले लिबरा की बात हो रही थी तो बहुत कुछ हो सकता है बहुत कुछ आप फैसला कर सकते हैं और उसके बड़े कंसिक्वेंसिस होंगे ज़रा सोच समझ कर कीजिए यह प्रफेसर साब की अडवाईस थी फॉर लिबरा अब आजाएए जी स्कॉर्पियो अक्रब सर अक्रब के ससली में मैं बात करने से पहले आप से इजाज़े लेना जाता हूँ 20 अक्तूबर के बारे में जी प्लीज तो अक्रबी अजाद 20 अक्तूबर को आपको बड़ी अच्छी जाब की आफर हो रही है पॉजिटिव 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 तो वो जो आफर हो रही है आप खोट हरान हो जाएंगे कितनी अच्छी जाब कहां से आई तो यह लिए अपने आप जो आपने जाद के इसाद दादे रहते हैं और इस तरह जाब की आफर जाब बड़े जोश खुरुश मा जाएंगे हैरान हो जाएंगे तो और यह जाब आपकी तबीए के लिए से ज़रूरत मुझूद आलाद के लिए से या जाब की आहमियत के लिए से बहुत इच्छी इसके इसरात है और आप बड़ा जोश खुरुश होगा और आप इस चीज़ को मरा आपका मूड जो है वो आप पो जाएगा तो आप यह है कि या तो आप यह सोचेंगे कि यह जाब इतनी अच्छी है इसको मुझे छोड़ना ही नहीं चाहिए मुझे तब्दिली लाने चाहिए यहाँ मजूदा लासे वैसी कोई ऐसी सूर्टियाल बनी पड़ी है आप सोचेंगे कि इस मजूदा सूर्टियाल से जान तुनाने के लिए मुझे हिजाब कबूल कर लेने जाएगे बरहाल यह फैसला आप पर है आप अपने सूर्टियाल को देख लीजिए और उसको मताबक फैसला करें और आपके 23 अक्तुमर को आपके घर सूरुज दाखल हो रहा है जब सूरुज दाखल हो जाए यह साल मैं एक मेने हर बुरिज में रहता है तो आपके बुर्ज में 23 अक्वर को दाखल हो रहा है इस वे आपके खुदे दमादी में मज़ीद इजाफ हो जाएगा और इजाफ होने से आपके कारकर्ट की बढ़ जाएगी और ये जिससे सूरुज दाखल होगा उससे ना आप इसकाबल होगे कि मज़ूद आपके बारे मैं फैसला करूं या नकरा करूं ये मौजू है मेरे लिए या नहीं मौजू है ये सूरुज के दाखल होती है आप इसकाबल हो जाएंगे कि हत्मी फैसला करें और आपका से फैसला होगा अब आजाएंजी लेकिन अजवाजी तोर पर ज़रे इत्याद करें टंशन रखतर है सेजिटेरियस कौसी अज़रात ये जो मुश्टरी इनका रूलर है मुश्टरी कौसी अज़रात का हुकुम राच्शकर है ये जब रूज्ट माओ तो इनका कौसी अज़रात पर ज़्यदा अज़रात पर ज़्यदा असर पड़ता है तो कौसी अज़रात 18 अक्तवर को मुश्टरी के मुस्तकीम होने के बाद आपकी रूटीन में बहुत अच्छा कोई अच्छी तफदिली आ जाएगी या अपनी रूजमारे ज़्यद्गी के बारे में कोई आप सभी शिडूद त्यार करेंगे और उस पर फिर अपना काम किया करेंगे गुज़र से कई महनों से आपने रूजमारे के जिद्गी में कई तरीके अक्तियार किये है गुज़र से कई महिनों से अपनी जिद्गी को बेतर बनाने के लिए आपने रूजमारे के जिद्गी में कई तरीके अक्तियार किये हैं उसको बेतर बनाने के लिए इसके आपको बहुत ज़्यद तजर्बा हासल हो गया है अपने जिम् beliefs के बारे में और जिम्लिपी के इन प्रज़वास से अफ इस आर वाभ 10 अक्तवर को आप हम आबें जो पूरा चांदार है 20 अक्तवर को चाधुन का चांद आ वाभी경ों को तो आपकी की में कुछ रॉमाणभी लेर आ रही है अच्छा पुर ये फल्ड को गुदर जाए नीचे आपड़े हो उस लेर को समा लें और रुमानमी तोर पर जो जन्गी आपकी आ रही है ये आप इसको नौजवान कोसी अजराइट को अच्छा महसूस करेंगे और आपके त्विब नोठान फैदा होगी टैप्रिकौन जदी ओके जदी जदी रात तब्दीली किसी नए घर में आप तब्दील हो रहे हैं को यह किसम की गरिलू तब्दीली है और यह तब्दीली आपके लिए जरूरी भी है और इस तब्दीली से आप बड़ा अच्छा सपर रहेगा आप मंजोश और खरूश पैदा होगा लेकिन इस तब्दीली के वज़े से जो आप पहले जहां रहते रहे हैं इस तब्दीली के वज़े से आपको उस पुराने वाकि बड़ी जादाश्ते हैं यादे आया होगा यादे माजी सवाब है यारब ठीक है तो अब ये अपना तब्दीली को इसे वो पुराने वाकि याद आया करेंगे माजी परस्त हो जाएंगे आप और बीस अक्तुबर के इस तब्दीली के लिए त्यार रहे है और आपको पुछ पुराना खाब है वो अमली जामा पहन रहा है पूरा होने वाला है तकमील सम ड्रीम इस कमिंग ट्रू वो अमली जामा पहन रहा है उनको कोई खाब ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्लैनेट है मेरे महभूब कायद नवाज श्रीफ साब का भी यह यह पता नहीं उनका कॉंसा ड्रीम सच होने हैं दोस्तों को सोच समझ कर पुराने तजर्बे को जिहन में रखकर दोस्तों को बातचीत करें अचा जी ठीक हो गया और उनके विजितंशन कभूल नकरे अब मैं दल्वी एजराहत एक्वेरियस जिनको मैं पहले बता चुका हूँ जी दुब़ार प्लीज सर प्लीज तो दल्वी एजराहत 18 को मुश्ती मुस्तकीम हो रहा है ठीक है अतारज मुस्तकीम हो रहा है इसे आपके खुदिदमाद में बड़ा इजाफा होने वाला है कुछ मामला असुस पड़ हुए थे तेज होने वाले हैं आप पर दबाव था पिसले हफ़े से और मुस्तस रवी थी वो 18 को मुस्तकीम हो जाएगा और इससे आप मुस्तकीम हो जाएगा और इससे आप महसूस करेंगे कि मैं I am full of confidence खुदमादी आ जाएगी और दूसरे यह है माली हालात कैसे हैं पहले अपने यह खुछकबरी सुन ली दिए कि अगर आप किसे से नाराज है फैमिली में आगर किसी बेहन भाई से आपकी नराजगी चली आ रही है बीस अक्तूबर से वो खत्म हो रही है जबर दस्ट उसे आप बड़ी अपड़ा अच्छा सर पड़ेगा आप पर और यह कशिद्गी किसी कि करीवरी शिदार से है ठीक है और उसके बाद यू है कि आप जिदनी पिछल आमद आमद भी रहती है रहती है एक रिदाज ज्याद है चीक हो गया अब आजब पाईसेज पर यह सब्दा आपको आपके खुचोत नौमा और ज़्यदा है अदाफ हो रहा है गबराइगे नहीं बात मैच्छी बाते भी हैं और ना तो अपने साथ काम करनों को साला आपक की केरी नहीं कर रहा है लेकर अठाना क्तूबर के बाद जब यह प्लैनर सीधी हो जाएंगे मुष्ट्रिय और अतारत तो आप महसूस करेंगे कि आप कि तहत और शुरु में ऐसी तबदीली ही आ जाएगी कि आप दूसरों को रही की परवाई ही नहीं करेंगे हम हैल विद अठाना अक्तूबर जो है यह बाहल होने के बाद फिर आप किसी की परवाद नहीं करेंगे और ना इन चैलिंजिंज की परवाद करेंगे और आप पर इसके बाद आप हारेक से बेन्याद हो जाएंगे ठीक हो गया उसके बाद पूरा चांज जैसे नाएगा आपको मज़ी सकून मिलेगा तो चांज ने कई बुरूज के लिए